हेलो बच्चों, अभी जो हम डिसकस करने जा रहे हैं, ज़ादतर आप लोग बोलते हैं, कि प्राब्लम बनाने में दिक्कत होती है, तो हम वसी चीज़ को अभी सॉल्व करेंगे, और ट्रांसवर्स वैब्रेशन के प्राब्लम पर बात करेंगे अभी, कि ट्रांसवर्स वैब इस तरह से आपको समझना है और वो पूरे physics का ही problem नहीं होता है वो समझ रिजे कि math का भी problem होता है chemistry का भी problem होता है इसलिए कि जो type होता है problem का वो आपको हर जगा काम करता है जो problem का type होता है वो हर जगा काम करता है जैसे मालेजे कि कोई भी ratio type problem है इसका काम खाली physics में ही में थोड़ी होता है पुरे physics में होता है पुरे physics में होता है जैसे देखिए आपके पास transverse vibration of string में जो है दो आपके पास major formula है घी equal to root under t by mu और frequency के लिए one by two l root under t by mu और इसमें आपको यह पता है कि mu क्या है साहब म्यू क्या है mass per unit length है mu क्या है mass per unit length है mu क्या है mass per unit length मतलब mass upon length है है ना mass upon length है कोई अपतित्स में और टी पता है कि क्या है से टी जो है टेंशन इंदा इस्ट्रिंग है कि जो है इस टेंशन है टी इस्ट्रिंग में टेंशन है टेंशन है और force tension is nothing it is force tension क्या है फोर्स है बोलो इसमें कोई आपती है ठीक बात है और frequency के लिए जो फर्मूला है 1 by 12 root अंडर टी वाई म्यू तो टी और म्यू तो यही चीज है बाकि एल जो है यह आपका क्या है length है अब देखो जो हमने कहा कि यह एक जगह का problem नहीं है पूरे फिजिक्स का problem है कैसे सबसे पहले यहां देखो जैसे मालो अब जो इसमें जो question जो आपको जैसे पूछा जाता है तो इसको कैसे solve करना है इसको समझे अब इसी में से major formula के पास यह दो है इसी से कई तरह का question और formula को निकाल लेता है कि निकल सकता है कैसे जैसे सबसे पहले यहां देखो जैसे वी equal to root under ty mu है तो यहां पर इसका मतलब क्या हो गया अगर mu constant हो तो अगर mu constant हो तो इसका मतलब भी डिरेक्टी प्रपोर्शनल टू रूट टी जैसे हो गया तो रेशियो फार में v1 upon v2 equal to root under t1 upon t2 v1 upon v2 equal to root under t1 upon t2 तब इसी से देखिया आपका जो question निकला जैसे अगर tension string में ज्यादा हो तो velocity क्या होगा ज्यादा होगा तो यहां पर mu constant है यह ratio बना और इस तरह का form क्या एक ही जगह के लिए थोड़ी है सब जगह के लिए कहीं भी हम अगर ratio का form लेना चाहते हैं तो बांकी जो remaining factor होगा वो constant होना चाहिए और mu constant का मतलब mu constant कब होगा mu है क्या mass per unit length है mu क्या है mass per unit length है मतलब अगर uniform wire हो wire क्या हो uniform हो तो naturally mass per unit length हो सब जगह बराबर हो गया है ना wire अगर uniform हो कहीं पतला मोटा नहीं हो तो वैसे इस तिति में mass per unit length क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा बात समझ में आया या नहीं आया ठीक है तो आपका यह formula काम करेगा फिर अब यहाँ पर देखिए जैसे frequency के लिए आपके पास formula है n equal to 1 by 12 root under t by mu तो यहाँ पर frequency के लिए ऐसे तो आपके पास यह formula है लेकिन अगर यह दोनों ही factor constant हो सपोज t और mu दोनों constant हो t और mu अगर दोनों constant हो साब तो n जो है inversely proportional to l हो गया हुआ कि नहीं फिर देखो फिर यहाँ चीज़ यहाँ आपको लागव हुआ कि नहीं इस्टे बोलते है यह जे एक के लिए तोड़े है पूरे physics के लिए अब यह दोनों constant हो गया तो n inversely proportional to 1 by L हो गया तो 1 by L का मतलब क्या हो साब n1 upon n2 equal to inversely proportional का उल्टा इसका मतलब l2 upon l1 है ना n1 upon n2 equal to l2 upon l1 कोई तकलिफ इसमें n1 upon n2 equal to l2 upon उल्टा हुआ ना और यहां पर भी के साथ क्या relation था टेंसन के साथ सीधा था और यहां पर क्या हो जाएगा उल्टा मतलब length ज्यादा हो तो frequency क्या होगा लेंथ ज्यादा होगा तो frequency क्या होगा उल्टा है तो कम होगा length ज्यादा होगा तो frequency कम होगा length कम होगा तो frequency जादा होगा आई बात समझ में तो length अगर कम हो जैसे मालो गीतार का wire है length अगर कम होता है तो frequency क्या होता है जादा होता है जैसे जो गीतार बजाते हैं उनको देखते होगे कि बजाने के पहले उसको जो है set करता है थोड़ा इधर उधर करके tight white करके उतना हम नहीं जानते हैं क्या क्या करता है लेकिन इसलिए करता है कि frequency जो निकलेगी वो उसके इस सारे factor पर depend करेगा है न कितना tension है tight है कि नहीं है उस पर depend करेगा है यह सारे factor उसमें काम करता है बात समझ में आ रहा है है तो गीतार बजाने में भी इसका application समझ गह वना जो सुनते हो उसमें भी इसका application होता है है मैं तो physics का हर जगा काम होता है जो गाना सुनते हुश्क्रू편 के पर आपको औरगन भाइप वेश्य का व और पाइप तो उसमें Harmonia जो सुनते हो उसमें उसका physics काम करता है खेर चलिए अभी यहां की बात कर ले तो n1 upon n2 equal to l2 upon l1 तो question कैसे produce होता है बात समझ माया length बढ़ेगा तो frequency क्या होगा घटेगा उल्टा ठीक है अब फिर यहां पर देखिए जाओर जो question आपका बनता है देखो अगर सही तरीके साब formula को यूज करना सिख गए तो फिर question बन गया फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है दिक्कत वह मेंद होता है एक वही formula को कैसे हमको यूज करना है formula याद नहीं रहता है कैसे formula को निकालना है तो आपको देखो दो formula से ही सारा formula निकल जाएगा जिसकी विजरत पड़ेगी question में अब फिर यहां पर देखो n इक्वाल टू आपके पास जो 1 बाइ 2L रूट अंडर T बाइ मू है तो इसमें मू क्या है मू क्या है mass per unit length है mass per unit length का मतलब mass upon length है mass per unit length का मतलब mass upon length है आई बात समझ में mass per unit length यह बताओ जैसे mass को हम क्या लिख सकते हैं volume into density लिख सकते हैं volume into density density माल लेते हैं row और length को माल लिया जैसे L फिर volume को क्या लिख सकते हैं area into length लिख सकते हैं volume को क्या लिख सकते हैं area into length लिख सकते हैं है और नीचे क्या फिर एल एल कट गया इसका मतलब है कि म्यू को क्या दे सकते हैं एरिया इंटु डेंसिटी दे सकते हैं म्यू को एरिया इंटु डेंसिटी दे सकते हैं ठीक है अब यहां पर देखो म्यू को एरिया इंटु डेंसिटी तो यहां जो N equal to 1 by 2L, root under T by mu, T by mu, तो यहाँ पर T अपने जगह पर नीचे mu, mu को यहाँ पर area into rho, ठीक है, mu को area into rho, कोई तकलिफ है इसमें, अब यहाँ पर देखो, frequency के लिए एक तो यहाँ भी formula हो गया, 1 by 2L, root under T by mu, और mu को क्या लिखा यहाँ पर, area into rho, अब यह बताओ, area, देखो area जो wire का होगा, जैसे wire जो होता है, तो उसका यह area लेना है, cross-sectional area, जैसे मालो, suppose जैसे यह wire है, ठीक है, अलागि पतला wire होगा, तो यह जो area है, यह इसका cross-sectional area होता है, यह area, यह area कितना हो जाएगा, फिर इसका radius को certain बनेगा, अब question को थोड़ा और अगर बढ़िया करना चाहेगा, तब इसको radius के term पर ले जाएगा, बाद समझेगे ने, तब क्या करेगा, थोड़ा सा, अच्छा बनाना चाहेगा, तो इसको क्या करेगा, radius के term पर ले जाएगा, तो फिर area को हम क्या करेंगे साहब, इसका area कितना हो जाएगा, पाई r square हो जाएगा, कोई तकलिप इसमें, अब यहाँ पर जो है, 1 by 2 L, root under T, और नीचे जो है, पाई r square into density, तो आप देखिए, यह frequency के लिए आपके पास formula हो गया, आई बाद समझ में, फिर अगर थोड़ा सा और चेंज करना चाहेगा, और थोड़ा बढ़िया करना चाहेगा, तो क्या करेगा, radius को diameter के term में लेते चला जाएगा, तो radius को diameter के term में क्या दे सकते हैं, r equal to dy2, बाद समझ गए, radius को diameter के term में लेते जाएगा, तो यहाँ पर देखिए, तो n equal to 1 by 2 L, root under T, pi, r को क्या लिख सकते हो साब, dy2 का whole square into rho, तो यहाँ पर यह, इस term में लेते जाएगा, तो क्या देखिए, इसी से, कईत आपका formula में यहाँ पर मिल रहा है, क्यों नहीं मिल रहा है, बात समझ में आया, तो अब यहाँ भी देखो, अच्छा यह बताओ, कि ratio form में, अगर हम बात करें, ratio form में, तो frequency और radius के बीच क्या relation होगा, बात समझ में आ रहा है, कि नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर जो है, और यह square है, यह square भी है, और यहाँ पर यह root है, यह तो cut जाएगा न, आई बात समझ में, कोई दिक्कात इसम में, तो आई पहले इसको लिख लिजे, और फिर यहाँ पर देखिए, यह तो लिखाओ न आपके पास इधर, ठीक बात है, अब यहाँ देखिए, फिर और जो बढ़िया कोईशन आपका बनता है, फिर और अच्छा कोईशन बनाने के लिए हम लोग जो है, अपलिकेशन करते हैं, इस फर्मूले का, भी एक्वल टू रूट अंडर, टी बाई म्यू, अब इसमें यह बताओ, ज़रफिर देखिए अब यहाँ से, हमारे पास जो मू है, मू क्या है? मास पर यूनिट लेंट, और अगर यह कास्टेंट हो, अब हम यह मान रहे हैं, कि अगर यह क्या होना चाहिए साब? कास्टेंट होना चाहिए. म्यू क्या होना चाहिए constant होना चाहिए तो इसका मतलब ये तो हम लोग देखें कि V1 by V2 equal to root under T1 by T2 ये तो हम लोग देखें अब देखो जैसे मालो कहीं भी कोई भी wire है और ये बताओ इस point पर इस point पर जो velocity इसका होगा अगर मालो uniform wire है suppose uniform wire है तो हर एक point पर velocity क्या होगआ बराबर होगा या अलग-लग होगा हर एक point पर जो velocity होगा वो आपका अलग-अलग होगा क्यूँ अलग-लग होगा देखो mute अबने से माल लिया लेकिन tension अब हर point पर क्या बराबर एहाँ पर होगा वायर यूनिफॉर्म जरूर है लेकिन ये वायर मासिव में ले रहा है वायर का मंस इसका free end है नीचे क्या है free end है जड़ा ध्यान से देखो और यहां से हम x distance पर हम आप से tension पूछ रहे हैं चलो थोड़ा से इस distance का और उपर बढ़ा देते हैं यहां पर हम x distance पर जो है इस point पर हम tension पूछ रहे हैं suppose तो अब यहां पर देखो कि जैसे v equal to root under t by mu तो यहां पर tension कितना होगा यह हम को चाहिए mu तो constant है यह हम लोग बैठा रहेंगे लेकिन यहां पर tension जो है tension का मतलब क्या हुआ इसके नीचे जितना mass लटक रहा है जो weight इसका लटक रहा है उसके कारण कितना tension होगा है ना आई बात समझ में जैसे मालो कि यहां पर अगर हम tension की बात करें फिर उपर tension बात करें तो कहां ज़्यादे tension होगा उपर ज़्यादे tension होगा बात समझा कि नहीं तो ज़्यादा tension उपर होगा इसलिए कि ज़्यादा mass फिर इसके नीचे आएगा तो जितना मास नीचे होता है उसके हिसाब से टेंशन होता है मास का मतलब वहाँ पर वेट होगी या फिर mg हो जाएगा तो जी तो फिक्स है है ना तो जितना वेट नीचे होगा उसके हिसाब से टेंशन होगा बात समझ माया की नहीं किलर हुआ बात समझ गया ना बात समझ गया ना तो चलो ठीक बात है तो यहां जो है अब यह देखो चलो यहां ध्यान दो बात समझ गया तो यहां पर यह X है अब यहां पर हमको टेंसन चाहिए तो टेंसन पहले बताओ कितना होगा फिर हम लोग करेंगे टेंसन मतलब इसके नीचे का वेट तो यह बताओ कि मास्ट पर sweat कितना कितना यह तो बताओ मुंटा यह हुआ हरक लेकिन टेंसनल फोर्स है हमको चाहिए weight into g इंटू g इंटू g into x हो गया बात समझें कि ने इसमें mu क्या है mass per unit तो 1i length का mass इतना तो x length का mass कितना तो mu into x हो गया ठीक है अब उसके बात क्या करना है इसको g से multiply कर देना है बात समझ में आया ठीक बात है तो अब यहाँ पर इसी चीज़ को यहाँ बैठा देंगे और एक बहुत ही बढ़िया कोश्चन यहाँ से बनेगा रूट अंडर T, T के अस्तान पर कितना बैठा होगे साफ म्यू, X, G और नीचे म्यू, तो म्यू खतम हो गया तो भी X कट गया, तो X रहने दो म्यू काटो, तो V इक्वल टू रूट अंडर X G और यह बहुत ही बढ़िया कोश्चन आपका इस पर बनता है V इक्वल टू रूट अंडर X G और G तो फिक्स है ठीक है, और X जो है यह डिस्टेंस है तिया जितना उपर जाते जाएंगे वेलोसिटी बढ़ता जाएगा आई बात समझ में, जैसे महलोग कोई वायर लटका हुआ है तो उपर जो है वेलोसिटी क्या होगा ज्यादा होगा, नीचे वेलोसिटी कम होगा बात समझ में आया ना, ठीक बात है अब फिर यहां पर देखो, अगर हम इसको रेशियो फॉर्म में ले जाए तो फिर देखो वही अप्लिकेशन आ गया कि नहीं तो देख रहे हो एक ही जगा बार बार रेशियो फॉर्म में सेम चीज आ रहा है तो यह सिमिलर्टी को पकड़ना है यह टाइप आप कोश्चिन को प्रोड्यूस करता है तो यहां देखो, जैसे वी इकवाल टू फिर एक बार हम लिखा रूट अंडर एक्स जी इसका मतलब वी वन अपॉन वी टू कितना होगा ज़रा बता तो रूट अंडर तो फिर वही बात आगिया कि नहीं जी तो कांस्टेंट है तो वी वन अपॉन वी टू इकवाल टू रूट अंडर एक्स बन एक्स टू और यह भी फर्मुला याद रखिएगा मैं तो यही फर्मुला है वी इकवाल टू रूट अंडर एक्स जी अब यहाँ देखो फिर जी इस पर और इंपर्टेंट कोश्चन बनता है कि जैसे भी और एक्स के बीच का कैसा ग्राप होगा और फिर भी और रूट एक्स के बीच का कैसा ग्राप होगा भी और रूट एक्स और V और X के बीच का कैसा ग्राफ होगा यहाँ भी देखो यह कोश्चन अपने आप में 100 कोश्चन है यह जो हमने ग्राफ दिया है यह पहले भी कई बार यूज हो चुका है आगे भी हो जोगा और यह फिजिक्स से नहीं बलकी के में स्टिमेट सब जगे यूज है तो यह अपने आप में कम से कम 100 कोश्चन है है ना यह अपने आप में कम से कम 100 कोश्चन है इसलिए पहले भी हम लोग कई बार डिसकस कर चुके हैं आगे भी करेंगे और इवेन फिजिक्स के में स्टिमेट सब में यूज होगा अब कैसे लह सबसे पहले और रूटक्स डारेंग्ट्रीप अप जंडे बता तो इस पहले कि चैसे लिए बताओ यह बहुत बाद तो समझ गए ना तो v और root x directly proportional है और अगर कोई चीज directly proportional हो तो उसका graph state line आएगा तो यहाँ पर v और root x अगर हो तब तो graph इसका state line हो गया लेकिन अगर v और तब चाहोगा यह सोचने वाली बात है और यह confusible question भी है कब यह देखना होगा कि v और x के बीच graph है कि यह भी और root x के बीच graph है यह ध्यान देने वाली बात है curve होगा यह बात तो सही है अब यह भी बात एकदम कई बार यूज़ हुआ है कि देखो अगर directly proportional है कोई चीज directly proportional तब तो state line होगा ठीक है न लेकिन यहाँ पर v और x की अगर बात करें तब तो यहाँ पर अब क्या होगा यह directly proportional वाली बात तो नहीं होगी न root के साथ directly proportional है है न देखो इसको ऐसा लिख सकते हो ऐसे graph बनाने के लिए अगर आपको सोचना है तो यहाँ पर जो है suppose v joh है root under x g है अच्छा squaring तो कर सकते हैं दोनों तरफ तो v square equal to क्या हो जाएगा x g इसका मतलब v square equal to x यह भी देखो आपको पहले कई बार बताए हुए है और यह physics से नहीं यह अपमेट में भी पड़े हुए है v square directly proportional to x और v और x के बीच का graph हो ज़रा सोचो तो कैसा होगा इस तरफ यह सोचने का तरीका है देखो अगर इस square v पर होता है न साब अगर इस square v पर होता है तो कोई भी graph x के symmetrical होगा graph क्या होगा x के symmetrical होगा आई से सोचो जड़ा एक दिम बच्चा जाए साब मालो तुम x को कर दो 5 यह यह v को कर दो 5 x कितना होगा बताओ तो इसको बराबर मालो समझने के लिए यहाला कि तरीका गलत है लेकिन तरीका बता रहे हैं कैसे question को बरा रहा है भी मालो 5 कर दो x का value कितना होगा भी मालो फिर कर दो 6 तो भी बढ़ा है x से मात्र x बढ़ गया x बढ़ गया 12 पहादूर सब x बढ़ गया 11 से अपत्ती समझ गया तो भी कम से बढ़ेगा तो x कितना से बढ़ गया भी को मात्र 5 से 6 किया हम यह वह बच्चा जैसा सोचने का तरीका गरीब आद्वी जैसा सोचने का तरीका अकल के साथ नकल करने का तरीका ठीक है कि B को जो हम क्या क्या 5 से 6 कर दिया तो X का value क्या हुआ 25 से 36 B को थोड़ा से बढ़ाया X बहुत बढ़ गया आच्छा इसमें आपको दो option दे रहे हैं बताता भी इस दोनों में सोच के कौन होगा एक ऐसे एक ऐसे कौन गराब सही होगा बोलो यह तो आप समझ क्यों B और रूट X का मामला हम खतम करते हैं अब इस गराब को हम लीचे बना देते हैं कहीं उधर कटेगा तो B और X दो option देते हैं अब बोलो कौन सा गराब सही होगा इसमें क्या सोच के बोल रहे हो X बहुत बढ़ गया चलो तो यह भी तरीका सही है है ना समझाई जैसे भी question बनना चाहिए X बहुत बढ़ गया ना आई इसमें X क्या होगा देखो तो काम से बढ़ा इसमें मेथ का ज़्यादे काम है common sense का ज़्यादे काम है है ना बात समझ भाया ना इस तरह से पकर लेंगे हम लोग अप्सिन में पकर लेंगे इसे ठीक है अब ऐसे याद रखने का एक तरीका थे बताए ही कि इसक्वाइर अगर भी पर हो ना तो ग्राफ X के symmetrical होता है इसक्वाइर अगर X पर हो तो भी के symmetrical होता है symmetrical मतलब उसको गेरेगा ऐसे समझना बच्चा उला तरीका बात समझ गया ना गरीब आद मी बढ़ा जैसे हमें तो उस type से बता रहें है न बात समझ माया न ऐसे हम भी याद रखते हैं भी गरीब आद मी है तो तुम लोग भी अपना ऐसे याद रखोगे ठीक है तो यहां पर देखो तो भी और एक्स के बीच का आप कौन ग्राफ होगा यह ग्राफ होगा यह कट जाएगा क्यों इसमें देखो भी जो है जादा से बढ़ता है तो एक्स इतने ऐसे बड़ा इतने ऐसे बड़ा अब भी कहां से कहां चला गया यहां से यहां चला गया भी इतना बड़ा आसमान चुलिया और एक से एकदम जरा से बड़ा एक ग्रम बात समझ गया इस याद रहेगा अब बता आप जो बोले कि अपने आप में सो कुछने गलत बोले कि सही बोले हम पहले भी यूजवाए कि नहीं पहले भी यूजवा और इतना यूजवा से तुगुना तुगुना आगे यूजवता रहेगा और खाली फिजिक से नहीं इमानदारी से बोलो में यूजवाए कि नहीं पका हुआगा मैत का तो चीज़े है मैत मैत आपको पढ़ने है ग्राफ आप पारा बोला ग्राप फाइपर बोला ग्राफ पढ़ोगे ठीक है अधर बाइवाले के लिए ना चल यह बात समाझ के ना और यह बात जान लो इस तरह से अगर सोचोगे को सन में जादे कर फूजन नहीं कर बनाएगा राम से जो जादे जानता हूं उससे को फूजन होता है प्लाफ नौलेज चलो बात समाझ गया लेस न चलो ठीक बात तो बात क्लेर होगे ठीक है तो अब इसका गराब क्या होगा यह होगा अब धियान यह भी देना है कि भी और एक्स है तो ऐसा भी और रूट एक्स होगा तो ऐसा स्टेट लाइन समझ गए कोई दिक्कत इसमें तो इसको बना लीजिए आप लोग भी पहले है फिर उसके बाद इसके बाद आप बढ़िया कोशन पर हम डिसक्स करने जा रहे हैं हमारे चैनल इनोवेशन फिजिक्स भायार के जैसर अभी इस पर और अच्छा कोशन डिसक्स करेंगे